वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि बुखार कैसे मेजर करते हैं, कौन सा Thermometer बच्चों के लिए हमें use करना चाहिए, हमें बच्चों की जो temperature है वो कहाँ चेक चेक करनी चाहिए, मुंह के अंदर चेक करनी चाहिए, बगल में मतलब armpit में, एक्सिला में चेक करनी चाहिए, या रेक्टल Thermometer का use करना चाहिए, या फोरहेड में जो Thermometer उससे चेक करना चाहिए। तो इसका भी मैं डाउट आज क्लियर करने वाला हूँ, तो वीडियो को आप ज़रूर अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कि बच्चों में जो temperature है, जो fever है, वो कैसे मेज़र करते हैं। इसका कारण ये है कि बहुत बार पेरेंट्स मेरे पास आते हैं और वो बताते हैं कि डॉक्टर बच्चे की बॉडी तो गर्म लग रही है, बट हमें पता नहीं चल रहा है कि बच्चे को बुखार आया है कि नहीं। और अक्सर कई पेरेंट्स ये भी कंप्लेन करते हैं कि बच्चे का सिर हमेशा गर्म रहता है, बट बच्चा पूरी तरह से ठीक है, अच्छी तरह से खेल रहा है, खा रहा है। स्पेशली छोटे बच्चों में अक्सर पेरेंट्स ये ऑब्जर्व करते हैं कि बच्चे का सिर गर्म रहता है। तो कैसे हमें पता चलेगा कि बच्चे को बुखार आया हुआ है या नहीं? तो इसके लिए आज हम बात करेंगे कि बच्चों की temperature को कैसे मेजर करते हैं। तो ये जो Thermometer आप देख रहे हैं ये है रूटीन digital thermometer, जो कि बहुत हेल्पफुल होता है बच्चों की बुखार को मेज़र करने के लिए। हमारा दोस्त है, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि आ, कौन सी चीज़ें हमें अपने घर में फर्स्ट एड बॉक्स में रखनी चाहिए। तो उसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये बताया था कि Thermometer रखना चाहिए। और एक और चीज़ मैंने बताया था कि जो बुक fever में क्या मिस्टेक्स नहीं करने चाहिए, इस वीडियो में भी मैंने ये बताया था कि जो हम हाथ से temperature देख के सोचते हैं कि बच्चे को बुखार आया है और उस बेसिस पे दवाई देते हैं, तो ये ये मिस्टेक हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि हाथ से जो हम बच्चों को छू के लगा अंदाज़ लगाते हैं उससे हमें एक्यूरेट नहीं पता चलता है कि बच्चे को कितना बुखार आया है। और वो फिर हम अगर डॉक्टर को बताते हैं कि बच्चों को बुखार आया तो मैंने दवाई दे दिया, तो डॉक्टर एज अ डॉक्टर मैं समझ नहीं पाता हूँ कि बच्चे को कितना बुखार आया था, एक सौ एक आया था, एक सौ दो आया था, या फिर नाइन्टी नाइन ही बुखार आया था, क्योंकि बुखार की डिग्री से हमें काफ़ी समय पे अच्छा अंदाज़ा लग जाता है कि बच्चे को कितनी सीरियस सीरियस प्रॉब्लम हो रही है। तो इसलिए digital thermometer का use करके बुखार को मेज़र करना और उसकी temperature की चार्टिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करना चाहता हूँ कि ये जो digital thermometer है उसको कैसे use करना है बच्चों की temperature लेने के लिए। तो देखिए, digital thermometer को use करने के लिए हमें जो बच्चे पाँच साल से कम उम्र के हैं उनको ज़्यादातर मैं armpit के अंदर चेक करने के लिए रिकमेंड करता हूँ।
आज हम दिखाने वाले हैं कि बच्चों में Thermometer kaise use करते हैं। तो पहले मैंने Thermometer को स्विच ऑन कर लिया और स्विच ऑन करने के बाद जब ये temperature ऐसे लो और फ़ारेनहाइट फ्लैश करने लगता है तो उसके बाद उसको हमें बच्चों के armpit में लगाना है। armpit में लगाने वक्त ध्यान रखना है कि जो सेंसर है वो बच्चों की armpit में ठीक से जाए। तो देखिए यहाँ पर लगा के इसको ऐसे होल्ड करना है, तब तक होल्ड करना है जब तक कि वो बीप ना करे।
तो अभी आप देख सकते हैं कि ये बीप कर रहा है। बीप करने के टाइम पे इनका temperature बच्चे का 98 दिखा रहा है। तो जब भी ये temperature armpit में 99 से नीचे है तो उसको बुखार नहीं मानते और 99 के ऊपर जब जाता है temperature तो उसको हम बुखार मानते हैं। तो अभी बच्चे को बुखार नहीं है। एक चीज़ ध्यान रखें कि कभी भी पेरेंट्स क्या गलती करते हैं कि कपड़े के ऊपर से ऐसे लगा देते हैं, ये रॉन्ग टेक्निक है। कपड़े के अंदर नहीं, कपड़े के ऊपर से नहीं लगाना है हमें, हमें कपड़े के अंदर लगाना है, डायरेक्ट स्किन के कांटेक्ट में लगाना है Thermometer को, आ, स्किन के कांटेक्ट में डायरेक्टली लगाना है ऐसे, या फिर आप चाहे तो ऐसे भी लगा सकते हैं। इस तरह से भी बच्चे को हम Thermometer लगा सकते हैं, ठीक है। इस तरह से भी लगा के रख सकते हैं, temperature देख सकते हैं, ठीक है।
जो बच्चे पाँच साल से कम उम्र के हैं उनमें मैं armpit में रिकमेंड करता हूं, और जो बच्चे पाँच साल से बड़े उम्र के हैं उनको आप चाहे तो armpit में भी चेक कर सकते हैं, और या अगर चाहें तो oral temperature भी दे सकते हैं। Oral temperature देखने के लिए हमें उसको जबान के अंदर रखना होता है और बच्चे को बोलना होता है कि वो जो thermometer को है अपने लिप्स के बीच में होल्ड करे, और आप भी हाथ से temperature thermometer को होल्ड कर सकते हैं। Oral और armpit temperature में क्या डिफरेंस होता है मैं लास्ट में समझाऊंगा, और ये भी प्रैक्टिकली समझाऊंगा कि कैसे आपको इस सिचुएशन के साथ डील करना है कि कौन सा temperature बुखार है और कितना हमें बुखार मानना चाहिए, oral और armpit में क्या डिफरेंस होता है। अब मैं आपको तीन सावधानियां बता रहा हूं जो आपको ध्यान रखना है digital thermometer use करते हुए। एक, जब भी आप किसी thermometer, जब भी आप thermometer को बच्चों में use कर रहे हैं तो उसके पहले उसको साफ कपड़े से या साफ कॉटन से साफ कर लें। दूसरी चीज़, जो armpit के अंदर प्लेस कर रहे हैं वो डायरेक्टली स्किन के कांटेक्ट में होना चाहिए। ये गलती ना करें कि कपड़ों के ऊपर से हम thermometer को ऐसे लगा दें, क्योंकि उससे आपको गलत रीडिंग आएगी। क्योंकि जो temperature लेना है सेंसर को बॉडी के या स्किन के कांटेक्ट में होना बहुत ज़रूरी है करेक्ट temperature लेने के लिए। तीसरी जो स्पेशल टिप मैं देना चाहता हूँ वो ये है कि जब बच्चों में temperature लेना चाहते हैं हम, तो कई बार बच्चे armpit में temperature लेने नहीं देते हैं, मतलब बगल में thermometer को लगाने नहीं देते हैं। Oral temperature तो बच्चे मुंह में डालना तो देते ही नहीं है छोटे बच्चे, बट कई बार छोटे बच्चे जो हैं वो बगल में जो thermometer हम armpit में रखना चाहते हैं वो अलाउ नहीं करते, रोने लगते हैं, उनको डर लगता है कि पता नहीं हम क्या कर रहे हैं, वो सोचते हैं कि thermometer कहीं इंजेक्शन तो नहीं है। तो कई बार बच्चे इस, इससे परेशान होते हैं। तो इस समय पे क्या करना चाहिए, जब बच्चा सो रहा है तो आसानी से आप धीरे से thermometer को उनके बगल में डायरेक्ट स्किन के कॉन्टैक्ट में रख दीजिए, तो आप temperature चेक कर पाएंगे। तो ये एक स्पेशल टिप है जो मैं पेरेंट्स को समझाता हूँ कि बुखार के वक्त अगर temperature चेक करना है तो सोते हुए बच्चे को आसानी से हम चेक कर सकते हैं armpit में रख के। मैं आशा करता हूँ कि आपका डाउट क्लियर हो गया है कि बच्चों को temperature कहाँ चेक करना है। जैसे कि मैंने बताया कि जनरली जो common day to day practice में मैं पेरेंट्स को समझा देता हूँ कि आप armpit में चेक करें अगर बच्चा पाँच साल से कम उम्र का है। पाँच साल से बड़े बच्चे को भी आप armpit में चेक कर सकते हैं या फिर oral temperature भी ले सकते हैं। अब बात करेंगे कि oral और armpit के temperature में कितना डिफरेंस होता है। देखिए, oral temperature जो है वो armpit के temperature से
वन डिग्री फ़ारेनहाइट
ज़्यादा होता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप armpit में ले रहे हो और उसको आपको oral के हिसाब से कंपेयर करना है तो armpit के temperature में अगर आप एक डिग्री ऐड कर देते हो तो वो ओरल temperature के बराबर आ जाता है। तो अगर आप ओरल temperature को कंसिडर कर रहे हैं तो बुखार तब माना जाता है जब oral temperature 100 के ऊपर हो। और अगर आप armpit में temperature ले रहे हैं तो armpit में मतलब बगल में अगर temperature ले रहे हैं तो अगर बुखार 99 डिग्री के ऊपर है तो उसको हम बुखार मानते हैं। तो मेरा जो, मेरी जो अपनी प्रैक्टिस है, जो मैं अपने क्लिनिक में प्रैक्टिस करता हूँ, मैं पेरेंट्स को बोलता हूँ कि आप armpit में ही चेक करो और armpit में हमेशा अगर 99 के ऊपर है तो आप उसको बुखार मान लीजिए। अगर आपको लगता है कि आपको oral temperature check करना है तो 100 के ऊपर को आप बुखार मान सकते हैं और उस हिसाब से ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और ध्यान रखिए कि oral temperature अगर आप चेक कर रहे हैं तो बच्चे ने कुछ ज़्यादा ठंडा या गर्म आधे घंटे के अंदर नहीं खाना होना चाहिए, क्योंकि अगर आधे घंटे के अंदर बच्चे ने ठंडे या गर्म खाया है तो उससे temperature रीडिंग में कुछ फ़र्क पड़ सकता है। अब जो क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सा thermometer use करें, देखिए मेरी ओपिनियन में, मेरे क्लिनिकल प्रैक्टिस में मैं बहुत चीज़ों को सिंपल रखना चाहता हूँ पेरेंट्स के लिए, तो मैं हमेशा digital thermometer use करने के लिए बोलता हूँ, जो कि ये सिंपल आप देख रहे हैं। किसी भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं जिसमें वन ईयर वारंटी की आती हो, और ये बहुत सस्ता पड़ता है। ये करीब करीब 200 से 300 रुपये में अच्छी कंपनी का आ जाता है और बहुत दिन तक टिकता है, आसानी से नहीं टूटता है और रीडिंग भी एक्यूरेट देता है। तो इसको बस इतना जानना है कि कैसे oral और armpit में use करना है। दूसरी चीज़ जो मैं हमेशा बताता हूँ कि मरकरी thermometer हमें use नहीं करना है, क्योंकि मरकरी thermometer में क्या होता है कि मरकरी होता है और मरकरी अगर thermometer ग्लास की होती है तो वो टूट जाती है, तो ग्लास से इंजरी होने के चांसेस हैं। और दूसरी चीज़ है कि मरकरी भी बच्चे इनहेल करते हैं तो उससे भी बच्चों को रिस्क होने का चांस रहता है। मरकरी thermometer use नहीं करना है। दूसरी चीज़ है कि जो आजकल बहुत ज़्यादा use हो रहा है इंफ्रामेट इंफ्रारेड thermometer, इसकी जो फ़ायदा है कि ये बहुत आसानी से हम चेक करते हैं, बच्चे इससे डरते नहीं हैं और तुरंत रीडिंग दे देता है। बट इसकी एक प्रॉब्लम ये है कि ये thermometer उतना एक्यूरेट नहीं होता है। इसके अलावा भी रेक्टल और ईयर thermometer भी आते हैं, बट उनका use घर पे करना उतना आसान नहीं है, इसलिए मैं अपने पेशेंट्स को रिकमेंड नहीं करता हूँ। और उसकी टेक्निक डिस्कस करने की मैं समझता हूँ कि ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पेरेंट्स को इतना कंफ्यूज करना ज़रूरी नहीं है। बस आप जान लें कि digital thermometer को oral और एक्सिला में कैसे use करना है और जो भी मेथड आपको अच्छा लगता है वो आप use कर सकते हैं। अब फाइनली मुझे ये डिस्कस करना था कि temperature कितना ऊपर, कितने डिग्री के ऊपर होता है तो उसको हम बुखार मानते हैं। तो मैं इसमें भी बहुत सिंप्लीफाई कर देता हूँ, पेरेंट्स को मैं ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ। मैं बोलता हूँ पेरेंट्स को कि आप याद रखिए, armpit में temperature चेक करें तो अगर वो 99 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा है तो उसको हम बुखार मानते हैं, और अगर, अगर हम oral temperature check कर रहे हैं तो उसको 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा है तो हम उसको बुखार मानते हैं। अगर बाई चांस आप रेक्टल देख रहे हैं या फिर ईयर thermometer से ईयर का मेजर कर रहे हैं तो उस सिचुएशन में 100.4 से ज़्यादा होने को बुखार माना जाता है।
फाइनली मैं आपको जो मैंने प्रॉमिस किया था वीडियो की शुरुआत में कि पैरासीटामॉल की डोज बता दूंगा। देखिए, पैरासीटामॉल की डोज के बारे में मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है और फीवर घर पे बच्चों को कैसे मैनेज करते हैं, कैसे स्पंजिंग करते हैं, बुखार में बच्चों को क्या खिलाना चाहिए, सब कुछ समझा है। फिर भी मैं आपको इसमें एक सिंपल टिप दे देता हूँ कि पैरासीटामॉल की अलग-अलग प्रिपरेशंस आती हैं, उसमें आपको स्ट्रेंथ देखना पड़ेगा। उसमें कैल्पोल की ड्रॉप भी आती है, 120 ट्वेंटी एम जी पर फाइव एम एल की सिरप आती है, 250 एम जी पर फाइव एम एल की सिरप आती है। बट जो जनरल आप याद रखें कि बच्चों की जो बुखार की डोज है वो 10 टू 15 मिलीग्राम्स पर केजी पर डोज होती है और 6 टू 8 आवर्स में हम रिपीट करते हैं। तो मान लीजिए अगर बच्चा 10 किलो का है तो उसको हम 100 मिलीग्राम पैरासीटामॉल डोज दे सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो की जानकारी से आपको कोई भी मदद मिली है तो दूसरे पेरेंट्स के साथ ज़रूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि आगे चल के भी हम बच्चों की हेल्थ के रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो लाने वाले हैं, तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी अगर आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं। Thank you. इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी और सुझाव सामान्य स्वास्थ्य जानकारी है। किसी भी सुझाव का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की एडवाइस या सहमति जरूर लें।